नमस्कार। ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गुलाब जामुन का केक। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है, एकदम स्पंजी, मज़ेदार, एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आज मैंने आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और साथ ही साथ गुलाब जामुन कैसे बनाते हैं वो भी बताऊंगी। एकदम मार्केट जैसा केक आप बनाकर घर पर ही तैयार करेंगे। आप इसे कोई भी स्पेशल ओकेशन पे बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई को प्रीहीट करने रख देंगे धीमी आंच पर। तो आज हम कढ़ाई में केक बना रहे हैं क्योंकि सबके घर पे ओवन नहीं होता है, इसलिए एक पुरानी सी कढ़ाई ले लें और उसके अंदर नमक बिछा लें और एक इस तरह से गोल वाली रिंग रख दें। देखिए, या तो फिर आप कटोरी को उल्टा कर कर भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर 10 मिनट तक हम इसे ढककर प्रीहीट होने देंगे। उसके बाद एक बाउल में हम डालेंगे एक चौथाई कप तेल। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप दही। तो खट्टी दही नहीं होनी चाहिए, इतना ध्यान रखिएगा। अब दही और तेल को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने घर की जमाई हुई दही लिया, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद इसके ऊपर पतली जाली वाली छन्नी रख देंगे। इसमें हम डालेंगे पूरा एक कप मैदा, आधा कप पीसी हुई चीनी। चीनी को मैंने मिक्सर में डालकर पीस लिया था। एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और इन सबको हम छान लेंगे। ध्यान रखिए, जब भी आप केक बना रहे हैं तब जो हमारे ये पाउडर फॉर्म यानी जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है उसे आप छान कर ही लें। अब इसके अंदर मैंने एक कप दूध लिया है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और अच्छा सा एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो दूध है वो उसके मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था। रूम टेम्परेचर वाला दूध होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इस तरह से बैटर की कंसिस्टेंसी है। अब आधी चम्मच वेनिला एसेंस डालकर इसे फिर से मिला लेंगे। तो देखिए बैटर कुछ इस तरह से होना चाहिए। देखिए एकदम रिबन कंसिस्टेंसी में, या फिर आप बैटर के अंदर आठ नंबर लिख के देखेंगे ना तो भी आपको पता चल जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको टिन बता देती हूँ, आप किसी भी टिन में बना सकते हैं। देखिए साइज़ आपके ऊपर है, जो आपके घर पे अवेलेबल हो आप वो टिन में बना सकते हैं। अगर आपके पास ऐसे नहीं है तो आप स्टील का डब्बा ले लीजिए। आज मैं आपको इसमें ही बनाना बताऊँगी ताकि आपको पता चले। अगर आपके पास नहीं है तो इसके अंदर मैंने बटर पेपर रख दिया और थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप तेल लगा लें, थोड़ा सा मैदा छिड़क लें और एक्स्ट्रा का निकाल लें। अब इसके अंदर हम ये बैटर को डाल देंगे और डालने के बाद एक मेन स्टेप, देखिए इस तरह से आपको टैप टैप करना है ताकि एयर बबल्स निकल जाएं। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, अच्छे से हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो अब ये हम टिन को रख देंगे और इसे ढककर 30 से 35 मिनट तक धीमी आंच पर बेक करेंगे। तो देखिए इतनी देर तक ये गैस पे रहती, इसलिए मैंने आपको कहा था कि आप पुरानी कढ़ाई इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर 30 से 35 मिनट हो चुके हैं और हमारा केक मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। देखिए हर साइड से अच्छे से पक चुका है। अब इसे बाहर रखकर हम ठंडा कर लेंगे, फिर ही हम इसे निकालेंगे, गरम-गरम नहीं निकालिएगा।
तो जब तक ये ठंडा हो रहा है, हम बढ़िया से गुलाब जामुन बना लेते हैं। तो उसके लिए आधा कप मिल्क पाउडर, एक चौथाई कप मैदा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, इन तीनों को हमें अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए ये उबला हुआ बाहर रखा हुआ ठंडा किया हुआ दूध है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एक आटा गूंद लेंगे। तो यहाँ पर दूध जो है वो पाँच से छः चम्मच ही लगता है, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि जो आटा है एकदम ज़्यादा नरम भी नहीं, एकदम ज़्यादा सख्त भी नहीं। तो देखिए मैंने आधा कप लिया था, उसमें से भी इतना सारा बच चुका है। अब इसे ढककर हम 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। जब तक इसे रेस्ट मिल रहा है हम चाशनी बना लेंगे। तो एक बर्तन में मैंने एक कप चीनी, इसी के साथ उसी कप से एक कप पानी डाल दिया है। अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद ही हम गैस को ऑन करेंगे और तेज़ आंच पर सबसे पहले हमें पूरी चीनी को इसके अंदर पिघला लेना है। तो यहाँ पर चीनी घुल चुकी है पानी के अंदर, तो आंच को धीमी कर कर इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर, एक चम्मच गुलाब जल और सात से आठ केसर के धागे और इसे पाँच मिनट तक हम पकाएंगे। इसमें हमें कोई एक या दो तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, सिर्फ इसे पाँच मिनट तक धीमी आंच पर पकाना है। फिर एक चम्मच नींबू का रस डाल दें और अच्छे से इसे मिलाकर हमारी चाशनी तैयार है। तो गैस को बंद कर लेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम गुलाब जामुन तलने के लिए तेल गरम करने रख देंगे। तो तेल जो है एकदम धुएंदार गरम नहीं चाहिए, अच्छा गरम चाहिए पर एकदम धुएंदार नहीं। तो यहाँ पर 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, ये आटे को रेस्ट अच्छा मिल चुका है। मैंने इस तरह से मसल लिया है। अब इसमें से हम छोटी-छोटी लोइयाँ निकालेंगे। देखिए जिस हिसाब से आपको गुलाब जामुन बनाने हो, बड़े छोटे। तो यहाँ पर एक ही वीडियो में आप दो दो रेसिपी सीख रहे हैं, एक तो केक बनाना और साथ ही साथ गुलाब जामुन भी। तो देखिए लोइयाँ मैंने निकाल लिया। अब एक लोई को लेंगे, दोनों हाथ में बीच से मसल लेंगे और इसका देखिए एक बॉल बना लेना है। पर बॉल किस तरह से बनाना है, कोई भी इसमें कट नहीं होना चाहिए। अगर कट होंगे तो चाशनी में डालते ये टूट सकते हैं या फिर तलते समय भी हो सकता है ऐसा। तो ध्यान रखिए कि कोई भी क्रैक नहीं होना चाहिए। अब तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इस तरह से डाल देंगे और एक से आधी सेकंड तक इसे हम छुएंगे नहीं। उसके बाद करछी की मदद से इस तरह से अच्छे से चलाते जाएं और एकदम इसे अच्छा कलर आने तक तल लें। तो आँच आप तलते समय मध्यम ही रखें ताकि अंदर तक इसका बढ़िया कलर आए। तेज़ आंच पर आप इसे ना तलें। देखिए बढ़िया कलर आ चुका है तो अब इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे। कितने बढ़िया लग रहे हैं आप देख सकते हैं। तो मध्यम आंच पर ही तलिएगा। हमारी चाशनी अभी थोड़ी गुनगुनी है तो गुनगुनी चाशनी में हम ये डाल देंगे गुलाब जामुन। अगर आपकी चाशनी ठंडी हो चुकी है तो दो पाँच मिनट गैस को जलाकर आप गर्म कर ले, उसके बाद गुलाब जामुन डाल दें, अच्छे से मिलाकर ढककर इसे दो घंटे तक रख दें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो घंटे हो चुके हैं और हमारे बढ़िया से रस भरे हमारे ये गुलाब जामुन तैयार है। तो गुलाब जामुन तो हो गए तैयार। अब मैं आपको फिर से हम केक पर आ जाते हैं तो उसके लिए हमें चाहिए व्हिप क्रीम। हम केक को डेकोरेट करेंगे तो यहाँ पर मैंने सिल्वर मार्क की व्हिप क्रीम ले ली है, आप और कोई कंपनी की भी ले सकते हैं। ये मैंने ले ली है एक कप। अब इसे हम व्हिप करेंगे तो आप इसे इलेक्ट्रिक बीटर से भी कर सकते हैं, पर सभी के घर पे वो नहीं होता है तो मैं आपको ब्लेंडर से बताऊंगी। तो इस तरह से चलाते जाएं और इसे करीब सात से आठ मिनट लगेंगे स्टीफ पिक आने तक आपको इसे व्हिप करना है। और अगर आप इलेक्ट्रिक बीटर से करते हैं तो तीन से चार मिनट में हो जाएगा। अगर आपके पास वो है तो आप उससे कीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप इससे कीजिए। थोड़ा सा टाइम जाएगा पर इससे भी हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ी थोड़ी होती जा रही है और एकदम बढ़िया सा ये स्टीफ पिक्स आ चुके हैं अब इसमें। तो अब इसमें हम डालेंगे इलायची का पाउडर एक चौथाई चम्मच और ये येलो फ़ूड कलर मैंने थोड़ा सा डाल दिया। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है या फिर आपको नहीं डालना है तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर हमारी व्हिप क्रीम तैयार है और हमारा केक जो है अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो ध्यान रखें, केक जब गर्म हो तब ना निकालें। तो क्या होगा, अगर आप गरम गरम निकाल लेंगे तो ये बीच से भी टूट सकता है। तो ऐसा काम ना करें आप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा बटर पेपर भी निकल चुका है और हमारा जो केक है कितना स्पंजी, कितना मज़ेदार बना है। अब इसे हमें तीन लेयर में कट करना है। तो देखिए, एक चाकू ले लीजिए, यानी कि नाइफ़, और उससे इस तरह से तीन लेयर में कट कर ले। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले ली है एक केक शीट। इस पर हम थोड़ी सी व्हिप क्रीम लगा लेंगे ताकि हमारा केक जो है वो हिले ना। एक हम रख देंगे ये केक की लेयर और इसके ऊपर मैंने लगा लिया शुगर सिरप। आप चाहें तो जो गुलाब जामुन की चाशनी है वो भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर हम लगा लेंगे ये व्हिप क्रीम अच्छे से पूरी लेयर को हमें कवर कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरी लेयर को कवर कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने गुलाब जामुन को इस तरह से टुकड़ों में कर लिया है ताकि अब अंदर हम थोड़े से डाल सकें। इससे क्या होगा, जब हम खाएँगे तो अंदर तक बढ़िया से गुलाब जामुन का स्वाद आएगा। तो देखिए थोड़े थोड़े इस तरह से हमने टुकड़े रख दिए गुलाब जामुन के। अब इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी इस तरह से व्हिप क्रीम लगा लेंगे ताकि दूसरी लेयर अच्छे से सेट हो पाए इसके ऊपर। तो देखिए हल्का हल्का मैंने कवर कर लिया है गुलाब जामुन के टुकड़ों को। अब इसके ऊपर हमारी जो दूसरी बनाई हुई कटी हुई लेयर है वो भी हम रख देंगे और रखने के बाद इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप डालेंगे और सेम हमें प्रोसेस करनी है। तो यहाँ पर जो शुगर सिरप है मैंने क्या किया, थोड़ी सी चीनी ली, उसके अंदर पानी डाल दिया और अच्छे से उसे मिला लिया। तो इस तरह से आपका शुगर सिरप तैयार हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप इसकी जगह पर जो गुलाब जामुन की चाशनी है वो भी आप दो से तीन चम्मच डालेंगे तो हो जाएगा। इससे क्या होगा, लंबे समय तक आपका जो केक है वो अच्छे से स्पॉन्जी रहेगा। तो देखिए दूसरे के ऊपर भी मैंने क्रीम लगा ली, व्हिप क्रीम, और इसके ऊपर मैंने टुकड़े रख दिए। फिर से मैंने थोड़ी सी व्हिप क्रीम लगा ली, पूरे टुकड़ों को मैंने कवर कर लिया है। अब हमारी जो तीसरी लेयर है वो हम रख देंगे और इसके ऊपर अब हम गुलाब जामुन के टुकड़े नहीं रखेंगे। इसके ऊपर हम शुगर सिरप तो लगाने ही वाले हैं। देखिए इससे हमारा केक जो है अच्छे से मॉइस्ट रहता है। अब इसके ऊपर हमें टुकड़े नहीं रखने, पूरे केक को हमें व्हिप क्रीम के साथ ही कवर कर लेना है। घर पर केक बनाना बहुत ही आसान है और ये जो गुलाब जामुन का केक है काफ़ी बढ़िया लगता है खाने में। और मैंने आपको गुलाब जामुन भी एकदम परफेक्ट बताए हैं, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से अब इसकी जो साइड्स है उसे भी मैं ये व्हिप क्रीम से कवर करती जा रही हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से। अब यहाँ पर मैंने ये स्क्रिपर ले लिया है। इसकी मदद से हम अच्छे से, इससे क्या होगा, लेवल आ जाएगी केक में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से, अगर आपके पास स्क्रेपर नहीं है तो जो हार्ड कार्ड आता है ना, आप उसे कट कर लीजिए और उसकी मदद से भी आप कर सकते हैं। तो अब हम इसे रेफ्रिजरेटर में रख देंगे, फ्रीज़र में नहीं, नीचे वाले कंपार्टमेंट में रख दें थोड़ा सा 10-15 मिनट तो अच्छे से ये सेट हो जाए। उसके बाद जो बची हुई व्हिप क्रीम थी उसे मैंने पहले पाइपिंग बैग में नोज़ल डालकर ये व्हिप क्रीम डाल दी है और इस तरह से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। अब केक का जो डेकोरेशन है वो आपके ऊपर है, आप किस तरह से करते हैं, पर मैंने जैसा किया मैं आपको बता देती हूँ। देखिए मैं इस तरह से चारों इसकी जो बॉर्डर है उस पर मैंने इस तरह से बना ली है, थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर फ्लावर्स, और ये जहाँ पर मैंने जगह छोड़ी है वहाँ पर हमारे बनाए हुए गुलाब जामुन मैंने रख दिए हैं। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो साइज़ आपके ऊपर है गुलाब जामुन की, आप छोटी बनाते हैं बड़ी, पर मैंने यहाँ पर मीडियम बनाई है ताकि केक पर काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। देखिए इस तरह से तो मैंने ये रख दिया। अब इसके जो साइड्स है उससे हम इस तरह से थोड़ा सा क्लियर कर लेंगे। और जो केक के ऊपर हमने व्हिप क्रीम लगाई है ना वो थोड़ी ऊपर नीचे होती है, तो कोई बात नहीं, वैसे भी इसके ऊपर डेकोरेशन आने ही वाला है। तो यहाँ पर जो हमने गुलाब जामुन के टुकड़े करके रखे थे, इसकी जो केक की साइड है उस पर मैं लगाती जा रही हूँ इस तरह से, ताकि और भी बढ़िया लगे। और यहाँ पर मैंने ले लिए सूखी गुलाब की पंखुड़ियाँ, वो इस तरह से हम लगाते जाएंगे थोड़ी सी ऊपर नीचे कर कर। आप इसकी जगह पर अगर आपको ये पसंद नहीं है या फिर आपके पास नहीं है तो आप जो पिस्ता आते हैं उसको बारीक काट लें और वो कर सकते हैं, आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सिल्वर बॉल्स ले लिए, वो मैंने बीच में डाल दिए हैं। और उसके बाद थोड़ी शीट पर मैंने व्हिप क्रीम लगा ली जहाँ पर ये हमारा केक नहीं है, तो इससे क्या होगा, एकदम मार्केट जैसा इफेक्ट आएगा। तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार, जितना देखने में खूबसूरत उससे ज़्यादा खाने में टेस्टी हमारा गुलाब जामुन का केक। तो चलिए इसे कट करते देखिए कितना आसानी से कट हो गया, एकदम स्पंजी, और देखिए कितनी बढ़िया लेयर भी दिख रही है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। आप इसे कोई भी स्पेशल ओकेशन पे बना सकते हैं, जैसे कि हो गया एनिवर्सरी, बर्थडे, आप बनाएं, घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।